हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? अब तो सब्सक्राइब कर दो, इतने एक्सक्लूसिव लीक्स कौन दिखाएगा आपको, बता दो मेरे को अब। चाहे इंटीरियर हो या ऐसी पिक्चर्स हो, सबसे पहले मिलती है आपको यहाँ, तो कर दो फटाफट सब्सक्राइब। फर्स्टली तो प्रणव को थैंक यू, उन्होंने पिक्चर शेयर की, बहुत बहुत शुक्रिया प्रणव। आप सब छोड़ो फ्रंट साइड इंटीरियर, लो आप रियर देखो, क्योंकि महिंद्रा ने तो दिखाना नहीं, पर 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 ये पिक्चर देख के तसल्ली सी हो रही है कि रियर लुक्स ठीक है, क्योंकि अभी तो नंबर प्लेट वगैरह लगेगी तो और मस्त लगेगी, और नया लोगो भी गजब लग रहा है। फाइनली आई कैन से कि हाँ, स्कॉर्पियो एन पूरी मस्त है। टेल लैम्प्स भी इसमें मस्त लग रहे हैं। पूरी गाड़ी एक साथ देखोगे तो बढ़िया बढ़िया लग रही है। और नीचे बम्पर पर क्रोम का काफी इस्तेमाल किया गया है जो कि प्यारा लग रहा है, और डोर हैंडल पर भी क्रोम का यूज किया गया है। ऊपर बड़ा सारा स्पॉइलर भी दिया गया है, पर रियर प्रोफाइल से देखने में लग रहा है बहुत बड़ी है। और ये पिक्चर्स देखो कितनी सुंदर लग रही है गाड़ी, और सच में डैडी लग रहे हैं। एक्चुअली न्यू न्यू है ना गाड़ी, ऊपर से इतनी लाइट्स में अलग ही चमक रही है। अलॉय भी मशीन कट फिनिश में सुंदर लग रहे हैं, और टायर्स यहाँ एमआरएफ के यूज किए गए हैं, और साइड में भी क्रोम का यूज किया गया है, चाहे डोर हैंडल पर हो चाहे विंडो गार्निश हो, पर कहीं भी ओवरडन नहीं लग रहा। नीचे ब्लैक क्लैडिंग दी गई है थोड़ा रगेड सा लुक देने के लिए, और यहाँ फुटस्टेप भी दिया गया है इजी एंट्री एंड एग्जिट के लिए, क्योंकि गाड़ी काफी ऊंची है ना, और ऊपर से रूफ रेल्स भी दी गई है तो और भी ज्यादा बड़ी लग रही है गाड़ी। और ओआरवीएम का साइज भी देखो काफी बड़ा है, और इस पिक्चर में भी देखो अलॉय अच्छे लग रहे हैं, और सेंटर में महिंद्रा का न्यू वाला लोगो भी है। यहाँ आप नोट करोगे तो बोनट काफी बड़ा सारा लग रहा है, और ना गाड़ी काफी मस्कुलर लुक दे रही है। ग्रिल भी मस्त है और न्यू लोगो जच रहा है, और ना साइड और रियर की तरह ही यहाँ पे क्रोम का काफी यूज किया गया है। नीचे फॉग लैंप्स भी एलईडी दिए गए हैं, बाकी हेडलैम्प्स में भी फुल एलईडी सेटअप है। ओवरऑल गाड़ी जबरदस्त लग रही है, बड़ी बड़ी लुक दे रही है। आप लोग कमेंट करके बताना कैसी लग रही है। और अब तो आपको कसम है स्कॉर्पियो एन की कि सब्सक्राइब करके जाना। तो बस आज के लिए इतना ही, बाय बाय। पंखा चला, मरगी गर्मी में।